हलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल मैं सयद्रमीज व्लॉगर एंड डिजिटल मार्केटिंग पोच आज एक और वीटियो हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए जिसमें हम इंट्रिगेट करेंगे पैमेंट गेटवे और यह पैमेंट गेटवे रहेगा इं नहीं देखे हैं सेजिए वैन्यू पेई इंट्रिगेशन चाहिए तो नीचा में कमेंट लेकिए तो दोस्तों यह है मारा वर्डप्रेस का डैश्वोड जहां पर हम एक प्लगिन को इंस्टॉल करेंगे तो प्लगिन को इंस्टॉल करने के लिए आपको सब्से पहले आना पड़ेगा एड़ न्यू प्लगिन में और प्लगिन वो कौन सा है वो भी मैं आपको बता देता हूं पैमेंट केटवे यह है इंस्टा मोजो का जो की काफी पापुलर पैमेंट गेटवे प्रोवाइडर है इंडिया में काफी अच्छे सारी फ्यूचर्स हैं इनकी प्राइजिंग वगेरा आप चाहिए तो इनकी साइट पर विजिट करके देख सकते हैं और यह है इनका बनाया हुआ अधर सेल्फ कंपनी का बनाया हुआ इंस्टा मोजो का प्लाग इन जो कि वू कॉमर्स के लिए है वट यह प्लग इन का एक ड्रॉबैक यहां पर दिखा रहा है कि यह प्लग इन काफी टाइम से अपडेट नहीं हुआ है वू कॉमर्स के वर्जिन को मैच नहीं करेगा या वर्डप्रेस के वर्जिन को टेस्ट नहीं किया है मैच कर सकता है सो यह प्लग इन का एक छोटा सा ड्रॉबैक है सो इसी प्लग इन को आप यहां से कॉपी कर सकते हैं और यह पर डाउनलोड करके आप आपके वर्डप्रेस पर इंस्टॉल कर सकते हैं सो हम यहां पर वर्ड प्रिंस प्लग इन अटिश्य प्लगईन स्वाया र्यट करे गाल को देखेंक इहां पर लेकर आगया यहां पर हमें इंस्टाल नौप क्लिकल करना यह वुप स्काइट नौप यह चेरिटेबल इंस्टमों जो पैमेंट गेट पर भी है, यह चेरिटेबल साइट के लिए हैं, यह चाहिद डारेक्ली लिंक बनाया होगा बटन बनाया होगा पर्टिकुलर पैमेंट के लिए जैसा कि PayPal में होता है दोस्तों यह plugin इंस्टॉल हो गया है यहां पर Activate पर क्लिक करना है जैसे यह plugin इंस्टॉल हो जाता है तो आप एक बार once इसको नीचे चेक कर लिजिए कि यह plugin आपका बराबर ली इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ है देखे यहां पर यह आ गया है और यह एक्टिवेट भी हो गया है और यहीं से इसका सेटिंग भी फूच रहा है अब देखते हैं कि इसकी सेटिंग में क्याकर options and features available है यह जो सेटिंग इंनों ने डारेक्ली link किया है WooCommerce के अंदर सेटिंग में और Settings के अंदर payment gateway में Enable InstaMozoo ए एक चेकबोक्स रहता है पहले आपको इसको select करना रहता है अगर ये by default select नहीं है टाइटल में आपको InstaMozoo यहाँ पर दिखा रहा है आप यहाँ पर आप credit card debit card भी डाल सकते हैं पो पे वाया InstaMozoo यह description में आएगा अगर आपको कुछ चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हैं यहां पर इनका Client ID है और Client Secret Code है So Client ID, Client Secret मैंने पहले की तरह कॉपी करके रखा हुआ है यह मेरा Client Secret है और यह मेरा Client ID है और इसको हम यहां पर पेस्ट कर देंगे तो दोनों चीज़े हमने one by one यहां पर पेस्ट कर दी मैं आपको दिखा देता हूँ यहां पर परस्ट जो है मेरा Client ID है जो इतर गया है और सेकिंड जो है वो मेरा Client Secret Code है तो यह दोनों आप केरफुली इंस्टा मूजू की जैसे ही आप Plugins इस्टा मूजू में जैसे भी आप एकाउंट बनाएंगे तो वहाँ पर आपको यह Dashboard के इंदर option मिलेगा कि आप आपको Client ID Client Secret Code जैसे ही आप generate कर लेते हैं वो आपको WordPress के Plugins के तो यहां पर डालना रहता है लास्ट option इनों ने दिया है Test Mode को यह Plugins को Best Mode पर अगर यूज करना है तो यहां पर actual transaction नहीं होगा बट वो transaction चेक कर लिया जाता है कि यह properly work कर रहा है या नहीं कर रहा है अभी हम यहां पर यह कर देते हैं इसको save Save Change करने के बाद अभी हम यहां पर देखेंगे कि यह Plugins किस तरह से work कर रहा है User's Prospect is website सबसे पहले आप यहां पर आजाए विजिट साइट इस हम साइट को हम new tab में on कर लेते हैं इसको new tab में on करने की जगा पर हमें करना रहेगा Conient tab में Open in Conient tab यहां पर यह WordPress का मेरा login admin से login था इसलिए वहां पर बहुत नहीं कर पाता इसलिए मैंने यहां पर Conient tab में open किया है So enroll in our high definition video course दोस्तों इससे पहले मैं यह enroll करूँ आप लोगों के लिए इस company में tutorial card ने जिनका हम काम कर रहे हैं 40% discount देने का offer दिया है इनके video course में अगर आप enroll करते हैं तो आपको मिलेगा 40% discount So दोस्तों यहां से हम टेस्ट करते हैं Take this course option So take this course हमें लेकर जाएगा card पर इनके यहां पर card पर ले जाने के बाद हमें इस करना रहेगा Check out Check out में हमें यहां पर यह plugins बता देगा कि किस तरह से plugins वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है देखें यहां पर debit card credit card का यह option आ गया जो मैंने कस्टमाइज किया था आप पेवाया इंस्टमोजो यह यहां पर option आ गया है यानि यह plugin प्रॉग इंस्टॉल इंस्टॉल हो गया है हमारे website के उपर और इसके आगे का अगर आपको टेस्ट करना है तो भी आप हम टेस्ट करके देख सकते हैं चलिए वो भी हम यहां पर टेस्ट कर लेते हैं यह plugin थोड़ा नोट नहीं हो पारा है इसका मेभी कैच या कुकीज का प्रॉब्लम है मैं इसको एक बार रीफ्रेश कर देता हूं कि यहां पर सम्तिंग कुछ हमारा कुकीज या कैच मेमोरी कोई इश्यू है उसको हम साइट और को इंडिकेट करेंगे और यह plugin हमारा successful गवार कर रहा है दोस्तों इससे अगर आपको कोई भी क्यूरी है तो नीचे कमेंट करना नाम भूर है और वीडियो को